भारत नेपाल दो ऐसे पड़ोसी देश जिनके संबंधों को परिभाषित करने के लिए अक्सर रोटी बेटी की संज्ञा दी जाती है। अब दोनों देशों ने अपने संबंधों को और बेहतर बनाने के लिए और मजबूत बनाने के लिए दोनों ही देश एक साथ एक नई परियोजना में शामिल हुए हैं। आज इस वीडियो में हम इसी परियोजना के तमाम पहलुओं को समझने की कोशिश करेंगे, साथ ही भारत नेपाल संबंधों की संक्षिप्त रूपरेखा को भी समझने का प्रयास करेंगे। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है drishti IAS की इस नई वीडियो में। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को समझ लेते हैं, यानी उन बिंदुओं की बात कर लेते हैं जिनके माध्यम से हाँ आज हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। तो सबसे पहले वीडियो में हम खबर को देखेंगे, न्यूज़ को देखेंगे। इसके बाद west seti power project यानी ये जो नई परियोजना है, इस परियोजना को समझने की कोशिश करेंगे, इस परियोजना के इतिहास पर बात करेंगे। इसके अलावा परियोजना का महत्व क्या है, भारत के लिए परियोजना का क्या महत्व है, नेपाल के लिए परियोजना का क्या महत्व है, इसे भी समझेंगे। साथ ही इस परियोजना में क्या चुनौतियां उत्पन्न हो सकती हैं, भारत के लिए क्या चुनौतियां हैं, उन चैलेंजेस पर भी बात करेंगे। साथ ही भारत नेपाल संबंधों की संक्षिप्त रूपरेखा को भी समझने की कोशिश करेंगे। अंत में निष्कर्ष पर बात करेंगे और एक प्रश्न पर भी चर्चा करेंगे। प्रश्न प्रीलिम्स के स्तर का है और आप कमेंट बॉक्स में इसका जवाब दे सकते हैं। ये जो पूरा विषय है वो सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो से संबंधित है। आप इसे अंतर्राष्ट्रीय संबंध और भारत और इसके पड़ोसी जैसे खंडों से जोड़कर देख सकते हैं। वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले आज की अपनी खबर को देख लेते हैं। आज की हमारी खबर इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन्ड सेक्शन से है। खबर है what West Seti power project can mean for India Nepal ties, यानी भारत नेपाल संबंधों के लिए ये जो नई परियोजना है ये ये क्या रूप ले सकती है, ये नई परियोजना भारत और नेपाल संबंधों को आगे आने वाले समय में क्या दिशा देगी, उसको लेकर इस पूरी न्यूज़ में बात की गई है, इस आर्टिकल में बात की गई है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले west seti power project के बारे में जान लेते हैं। इस प्रोजेक्ट का क्या रूपरेखा रही है, क्या इतिहास रहा है, इसकी पृष्ठभूमि को समझ लेते हैं। तो ये जो प्रोजेक्ट है वो नेपाल के सुदूर पश्चिम में सेती नदी पर प्रस्तावित है, यानी इस प्रोजेक्ट को, इस जो ये जो डैम है इसे सेती नदी पर बनाया जाएगा और ये मुख्य तौर पर जलाशय आधारित जल विद्युत परियोजना है जिसमें 750 मेगावाट बिजली पैदा करने की क्षमता होगी। यानी एक बार ये परियोजना अगर पूरी हो जाती है तो इस परियोजना के माध्यम से, इस डैम के माध्यम से लगभग 750 मेगावाट बिजली पैदा की जा सकेगी। इसके अलावा अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये जो परियोजना है ये एक नई परियोजना है तो आप गलत हैं। ये परियोजना काफ़ी पुरानी है और इस परियोजना पर पिछले लगभग 28 सालों से काम किया जा रहा है। ऑस्ट्रेलिया की कंपनी है।
स्नोई माउंटेन इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन। इस कंपनी ने नेपाल की सरकार के समक्ष ये नई परियोजना शुरू करने के लिए अपनी इच्छा जाहिर की थी। इसके बाद साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में इस कंपनी ने इस परियोजना को लेकर काम शुरू किया, लेकिन कुछ समय बाद ही कंपनी ने इस परियोजना पर काम को रोक दिया। कंपनी का तर्क था कि कंपनी के पास अब पैसे नहीं हैं, यानी फंडिंग नहीं है। इसके बाद ये जो परियोजना है ये पूरी तरह से रुक गई। फिर आया साल 2012। साल 2012 में नेपाल की सरकार और चीन की कंपनी है थ्री गॉर्जेस कॉरपोरेशन, इस कंपनी के बीच एक समझौता हुआ। इस समझौते के तहत दोबारा से इस परियोजना को शुरू करने की बात की गई, यानी इस परियोजना पर नए सिरे से काम करने के लिए समझौता किया गया। लेकिन साल 2018 आते आते चीन की इस कंपनी ने भी इस परियोजना पर काम करने से इनकार कर दिया। चीन की इस कंपनी का कहना था कि ये परियोजना वित्तीय रूप से व्यवहारिक नहीं है, यानी कंपनी को इस परियोजना के कारण कोई भी फायदा नहीं हो रहा है, कोई भी लाभ नहीं मिल रहा है। इसके अलावा इस परियोजना के कारण लोगों का जो पुनर्वास हो रहा है, लोगों को जो एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट किया जा रहा है, उसकी लागत भी काफ़ी ज़्यादा है। ऐसे में कंपनी को लाभ की जगह नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में इस, इस पूरी स्थिति को देखते हुए 2018 में चीन की कंपनी ने इस परियोजना को छोड़ दिया और इस परियोजना पर एक बार फिर काम बंद हो गया। इसके बाद आया अप्रैल 2022। अप्रैल 2022 में नेपाल के प्रधानमंत्री भारत की यात्रा पर आए, भारत के दौरे पर आए और इसी दौरे पर इस पूरी परियोजना को फिर से शुरू करने को लेकर एक अनौपचारिक वार्ता शुरू हुई और अब की बार इस परियोजना पर भारत काम करने वाला था। इसके बाद मई 2022 में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लुम्बिनी की यात्रा पर गए। ये यात्रा न केवल सांस्कृतिक दृष्टि से महत्वपूर्ण थी बल्कि सामरिक दृष्टि से भी इस यात्रा को काफ़ी महत्व दिया गया। और इसी यात्रा के दौरान राष्ट्रीय जल विद्युत निगम ने इस इस जो पूरी परियोजना है इसको औपचारिक रूप दिया और इसका प्रारंभिक कार्य शुरू हो गया। तो ये तो हुई इस पूरी परियोजना की रूपरेखा, इसका इतिहास। अब परियोजना के महत्व को जान लेते हैं, यानी परियोजना भारत और नेपाल के लिए किस लिहाज से महत्वपूर्ण है। तो हम जानते हैं कि नेपाल में बिजली की भारी कमी रहती है क्योंकि नेपाल में बिजली का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत काफ़ी कमज़ोर है। इसके अलावा नेपाल के पास लगभग 2000 मेगावाट की स्थापित क्षमता मौजूद है, यानी नेपाल अपने इंफ्रास्ट्रक्चर के जरिए लगभग 2000 मेगावाट बिजली उत्पन्न कर सकता है, लेकिन यहाँ पर केवल 900 मेगावाट बिजली ही उत्पन्न होती है, यानी आप इन दोनों के बीच में काफ़ी अंतर देख सकते हैं। ऐसे में जो नई परियोजना है जिसे लगभग 104 अरब नेपाली रुपए के माध्यम से बनाया जा रहा है, अगर इसे भारतीय रुपए में कन्वर्ट करें तो ये लगभग 6500 करोड़ रुपए के आसपास होगा। इतने ज़्यादा रुपए से बनवा बनाई जा रही ये परियोजना नेपाल के बिजली संकट से निपटने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकती है, यानी इस परियोजना के जरिए नेपाल के कई लोगों को बिजली मिलने में मदद मिलेगी। इसके अलावा इस परियोजना के जरिए जो भी लोग पुनर्वासित हो रहे हैं, जिन लोगों को भी अपना घर छोड़ना पड़ रहा है, उन्हें इस परियोजना के तहत नेपाल सरकार एक करोड़ ने, नेपाली रुपए भी प्रदान करेगी और साथ ही उन्हें तीस यूनिट बिजली भी प्रति माह मुफ्त दी जाएगी। यानी उन लोगों को भी इससे लाभ होगा जो लोग इसके कारण पुनर्वास हो रहे हैं। हालांकि उनकी समस्याएं इस एक करोड़ रुपए से समस-, निपटने वाली नहीं है, उसके कारण उन्हें काफ़ी ज़्यादा चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा भारत और नेपाल के संबंधों में पिछले कुछ समय से तल्खी और तनातनी देखने को मिल रही है। दोनों देशों के संबंध पिछले कुछ समय से संघर्षरत हैं। ऐसे में जब ये परियोजना बनकर तैयार हो जाएगी तो ये दोनों देशों के संबंधों में सुधार करने में भी महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकती है। दोनों देशों के सामरिक और कूटनीतिक संबंध और ज़्यादा मजबूत हो जाएंगे। ये तो इस परियोजना का महत्व। अब इस परियोजना के समक्ष क्या-क्या चुनौतियां हैं, क्या-क्या चैलेंजेस हमारे सामने आ सकते हैं, उन चैलेंजेस की बात कर लेते हैं। तो हम जानते हैं कि नेपाल एक जल समृद्ध देश है और नेपाल में 6000 से ज़्यादा नदियां मौजूद हैं। इन नदियों के अनुमान है, एक, एक विशेषज्ञों का अनुमान है कि इन नदियों के जरिए नेपाल अनुमानित तिरासी हज़ार मेगावाट बिजली उत्पन्न कर सकता है। लेकिन ऐसा नेपाल नहीं कर पाता है क्योंकि उसके पास ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। ऐसे में दुनिया भर के जो भी देश है वो नेपाल की क्षमता का दोहन करने के इच्छुक हैं और भारत भी इन्हीं देशों में से एक है। लेकिन भारत के समक्ष एक बड़ी चुनौती है। भारत ने नेपाल में अब तक जो भी परियोजनाएं ली हैं, भारत उन्हें पूरा करने में सक्षम नहीं रहा है। ऐसे में भारत की ये जो अक्षमता रही है ये नेपाल में कुछ अनिश्चितताएं पैदा करती है और भारत के लिए ये जो अक्षमता है ये बड़ी चुनौती बनकर सामने आ सकती है। उदाहरण के लिए साल उन्नीस सौ छियानवे में भारत ने चार छः हज़ार चार सौ अस्सी मेगावाट उत्पादन के लिए नेपाल की सरकार के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए थे। ये समझौता था महाकाली संधि। लेकिन इस पूरी परियोजना को लेकर अभी तक भारत सरकार द्वारा कोई काम ही नहीं किया गया। भारत की जिस कंपनी को इसका काम दिया था उसने अभी तक इस पूरी परियोजना को लेकर विस्तृत रिपोर्ट ही नहीं दी है। ऐसे में इस परियोजना पर अभी तक कोई भी काम नहीं हो पाया है। इसके अलावा एक और परियोजना थी, ये परियोजना थी अपर करनाली परियोजना। ये परियोजना नेपाल सरकार और भारत की एक बहुराष्ट्रीय कंपनी जीएमआर के बीच इसको लेकर, इस परियोजना को लेकर हस्ताक्षर किए गए थे, लेकिन इस परियोजना पर भी अभी तक कोई काम नहीं हो पाया है। ऐसे में हम देख सकते हैं कि भारत द्वारा नेपाल में जो भी परियोजनाएं ली गई हैं उन पर ज़्यादा काम नहीं हो पाया है और ये भारत के समक्ष एक बड़ी चुनौती है, क्योंकि नेपाल के संविधान में एक प्रावधान है। इस प्रावधान के मुताबिक अगर नेपाल की सरकार प्राकृतिक संसाधनों को लेकर किसी भी अन्य देश की सरकार के साथ कोई समझौता या संधि करना चाहती है तो इसके लिए नेपाल की सरकार को कम से कम दो तिहाई बहुमत से संसद के समर्थन की ज़रूरत होगी। लेकिन क्योंकि भारत अभी तक नेपाल में कोई भी परियोजना को पूरा नहीं कर पाया है, जो भी परियोजना भारत में ली है वो लगभग अधूरी छूट गई है, वो अभी तक पूरी नहीं हो पाई है। ऐसे में भारत को जो नेपाल के सांसद हैं उनका समर्थन लेने में एक चुनौती आ सकती है। तो ये तो हुई चैलेंजेस क्या आ सकते हैं इस पूरी इस पूरी इस पूरी स्थिति में। अब बात कर लेते हैं भारत नेपाल संबंधों की। भारत नेपाल संबंधों की एक संक्षिप्त रूपरेखा को समझ लेते हैं। तो हम जानते हैं कि नेपाल भारत का सबसे महत्वपूर्ण पड़ोसी है और सदियों से चले आ रहे भौगोलिक, सांस्कृतिक और आर्थिक संबंधों के चलते भारत की विदेश नीति में नेपाल को हमेशा एक विशेष स्थान दिया जाता रहा है।
इसके अलावा दोनों देश बौद्ध धर्म और हिंदू धर्म की एक साझा विरासत को भी, दोनों देशों के बीच एक साझा विरासत भी मौजूद है। हिंदू माइथोलॉजीज़ के मुताबिक भगवान राम की पत्नी सीता का जन्म जनकपुर में हुआ था। वहीं बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध का जन्म नेपाल के लुम्बिनी में हुआ था, जबकि उनकी मृत्यु उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में हुई थी। इस तरह से दोनों देश आपस में एक सांस्कृतिक विरासत को भी साझा करते हैं। इसके अलावा दोनों देशों के बीच जो बॉर्डर है वो भी काफ़ी ओपन है और वहाँ पर निर्बाध आवागमन की सुविधा मौजूद है। नेपाल के कई लोग भारत में आते हैं और भारत के कई लोग काम के सिलसिले में नेपाल जाते हैं। इससे में दोनों देशों के बीच जो पीपल टू पीपल संबंध है वो भी काफ़ी मजबूत है। इसके अलावा साल 2050 में दोनों देशों के संबंधों को औपचारिक रूप देने के लिए एक संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। ये संधि थी शांति और मित्रता की संधि। ये संधि दोनों देशों के संबंधों की नींव मानी जाती है। इसके अलावा भारत नेपाल का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार भी है। इसके अलावा भारत भारत के लोग नेपाल में निवेश भी काफ़ी ज़्यादा करते हैं। साथ ही दोनों देशों के रक्षा संबंध भी काफ़ी मजबूत हैं। भारत सरकार नेपाल की सेना के आधुनिकीकरण पर भी जोर दे रही है। इसके अलावा साल 2011 से दोनों देशों के बीच सूर्य किरण नामक एक सैन्य अभ्यास का भी आयोजन किया जा रहा है। साथ ही दोनों देशों के बीच पीपल टू पीपल कनेक्टिविटी, लोगों के बीच संपर्क को बढ़ावा देने पर भी जोर दिया जा रहा है। साल 2014 में दोनों देशों की सरकार ने थ्री सिस्टर सिटी समझौते पर भी हस्ताक्षर किए थे। इस समझौते के तहत काठमांडू को वाराणसी से, लुम्बिनी को बोधगया से और जनकपुर को अयोध्या से जोड़ने की बात की गई थी। यानी जो भी सांस्कृतिक और ऐतिहासिक लिहाज से जो महत्वपूर्ण शहर हैं उन्हें आपस में जोड़ने की बात की गई थी समझौते के तहत। तो ये तो हुई दोनों देशों के संबंधों की बात। अब अंत में निष्कर्ष की बात कर लेते हैं। निष्कर्ष के तौर पर हम क्या कह सकते हैं? हम कह सकते हैं कि ये जो west seti power project है ये भारत और नेपाल दोनों के लिहाज से काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये परियोजना न केवल भारत और नेपाल के संबंधों को आगे और ज़्यादा बेहतर बनाने में अपनी योगदान देगी, बल्कि अगर ये परियोजना सफल रहती है तो नेपाल से भारत को और ज़्यादा परियोजनाएं मिलने की भी उम्मीद है, जो कि भारत के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकता है। भारत को और ज़्यादा इस पूरे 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 एशियाई क्षेत्र में भारत को और ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका अदा करने में मदद कर सकता है। इसके अलावा हम जानते हैं कि भारत और नेपाल के संबंधों में कई मतभेद मौजूद हैं, लेकिन ये जो नई परियोजना है, ये जो west seti power project है, ये दोनों देशों के आने वाले समय में दोनों देशों के संबंधों की दशा और दिशा तय करने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकती है। तो ये तो हुआ आज का निष्कर्ष। अब अंत में एक प्रश्न की बात कर लेते हैं। प्रश्न प्रीलिम्स का है और आप कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर दे सकते हैं। सवाल है, लिपुलेख दर्रा निम्नलिखित में से किन दो देशों को जोड़ता है? हमारे ऑप्शंस हैं भारत म्यांमार, भारत पाकिस्तान, भारत चीन या भारत बांग्लादेश। आप कमेंट बॉक्स में इस सवाल का उत्तर दे सकते हैं। मुझे आशा है कि इस वीडियो में जिन भी बिंदुओं पर चर्चा की गई है वो आपको समझ में आएंगे और अगर आपके प्रश्न पत्र में इससे संबंधित कोई भी सवाल आता है तो आप उसे आसानी से हल कर सकेंगे। धन्यवाद।